Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सबकी प्रेगनेंसी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज के video में हम बात करेंगे जब प्रेगनेंसी का दूसरा ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है तो ऐसे कौन से सिम्टम होते हैं जिन्हें देखकर आप अपनी प्रेगनेंसी में आइडिया लगा सकते हो कि आपने baby boy को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को कंसीव किया है। देखिए, जैसे ही प्रेगनेंसी कंसीव होती है बहुत सारे बॉडी में ना डेवलपमेंट होते हैं, हार्मोन्स करके ये सब होता है, क्योंकि हार्मोन इनबैलेंस होते हैं, कभी अप होते हैं कभी डाउन। बहुत सारे हार्मोन एकदम से चेंज होते हैं बॉडी में, क्योंकि एकदम से प्रेगनेंसी कंसीव होती है, एकदम से बच्चा पेट में धीरे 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 बड़ा होता है, जिस करके ये बदलाव आते हैं। और इन्हीं बदलाव को देखकर ना घर के बड़े बुज़ुर्ग या आपके आस पड़ोस में आंटियाँ आपको देख के अनुमान लगा लेती हैं और आपको बोल देती हैं कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है या baby boy को कंसीव किया है। कौन से वो सिम्टम हैं, बहुत ही ज़्यादा सटीक सिम्टम हैं, बहुत सारी महिलाओं के केस में देखे गए हैं जिन्हें बेटा हुआ है, यही सिम्टम उनके साथ मैच हुए हैं। देखिए, मेरा ये चैनल लिंग में भेदभाव करने के ऊपर बिल्कुल भी नहीं है, ना ही मैं इस चीज़ को बढ़ावा देती हूँ। सिर्फ इस video के थ्रू मैं आपसे अपना और अपने व्यूअर्स के बताए हुए एक्सपीरियंस को शेयर करती हूँ। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं video. चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ video को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है। ऐसा बोला जाता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अगर आपको नींद आती है और आप बहुत ज़्यादा सो रहे हो तो उस टाइम पे ऐसा होता है बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है पेट में और ब्लड से ही उसको सभी कुछ न्यूट्रिशन जा रहे हैं, जिससे बॉडी में वीकनेस आती है और आलस आता है। बट अगर सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट है, चौथा महीना स्टार्ट है या पांचवा स्टार्ट है, आपको फिर भी बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, बहुत ज़्यादा आलस आ रहा है, काम करने का मन नहीं कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ये बोला जाता है कि उन महिलाओं को बेबी गर्ल होती है। जिनकी बॉडी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, उन्हें नींद कम है, काम करने में जो नॉर्मली पहले जैसे काम करते थे वैसे ही काम कर लेते हैं, तो उन महिलाओं को बेटा होता है। नींद कम आती है, जिन्हें बहुत ज़्यादा आलस आता है, नींद ज़्यादा आती है, बोला जाता है कि उनको बेटी होती है। दूसरा जो सिम्टम है, ये सिम्टम भी बहुत सारी महिलाओं के केस में देखा गया है जिन्हें बेटा हुआ है। देखिए, प्रेगनेंसी में ना बहुत ज़्यादा चेंजिंग आती है बॉडी में, कईयों की बॉडी बहुत ज़्यादा फूल जाती है, कईयों की नॉर्मल रहती है। तो जैसे पाँचवा महीना स्टार्ट होता है, हल्का हल्का पेट बाहर आना शुरू हो जाता है, यानी कि जो बेबी बम्प है वो दिखना शुरू हो जाता है। बट आपका बेबी बम्प फर्स्ट ट्राइमेस्टर में दिखना शुरू हुआ है, हल्का हल्का पता लगने लगा है कि आप प्रेग्नेंट हैं, तो कहा जाता है उन महिलाओं को बेबी गर्ल होती है। वहीं अगर आपको दूसरे ट्राइमेस्टर में आपका पेट दिखना शुरू हुआ है, हल्का हल्का पेट बाहर आ रहा है और किसी को अभी तक पता नहीं लग पा रहा है कि आप प्रेग्नेंट हैं, जैसे आस पड़ोस में, क्योंकि ऐसा बोला जाता है, बड़े बुजुर्ग का कहना है कि तीन महीने के बाद में ही डिक्लेयर करना चाहिए आस पड़ोस में, फैमिली सर्कल में कि आप प्रेग्नेंट हैं, वरना सिर्फ पर्सनली अपना जब प्रेगनेंसी की न्यूज़ आती है ना, चाहे भाभी हो या बहनें हों, बेटियां हों, तो तीन महीने के बाद ही दूसरों को बताया जाता है, जैसे अपनी फैमिली में, अपने आस पड़ोस में जब तीन महीने का बच्चा हो जाता है उसके बाद ही बताते हैं। तो अगर आपका पेट फर्स्ट ट्राइमेस्टर से दिख रहा है, थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हो गया, बेबी बम्प जिसे बोला जाता है, तो उन महिलाओं को बेबी गर्ल होती है। वहीं अगर आपका पेट सेकंड ट्राइमेस्टर में दिखना शुरू हुआ है आके चौथे पाँचवें महीने हल्का हल्का, तो कहा जाता है उन महिलाओं को baby boy होता है। बहुत सारी महिलाओं के केस में ऐसा देखा गया है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है कि मेरा भी जो बेबी बम्प है वो छठे महीने से दिखना हल्का हल्का शुरू हुआ था। पाँचवें महीने में थोड़ा पेट दिखता था, बट किसी ने अनुमान नहीं लगा पाए कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। जैसे आस पड़ोस में मेरे देवर की शादी थी उस टाइम पे, मैंने सारे काम घर के किए, कोई मुझे जान नहीं पाया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। जब छठे महीने मेरे मतलब देवर की शादी थी और घर में पार्टी थी, तो हमने जब घर में पूजा रखाई तब बताया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, क्योंकि मेरा हल्का हल्का पेट दिखना शुरू हुआ और किसी को पता नहीं लगा कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। तो ये लक्षण मेरे केस में तो सटीक था। थर्ड सिम्टम बोला जाता है अगर आपका सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट है और फेस का रंग बहुत ज़्यादा डल हो रहा है, फेस पे एक्ने हो रहे हैं, पिंपल्स हो रहे हैं, तो ये सिम्टम कहीं ना कहीं baby boy के होते हैं। स्टार्टिंग के डेज़ में अगर आपका फेस डल हो जाता है तो क्या होता है, कई बार ब्लड की कमी से भी ये हो जाता है, क्योंकि बच्चा आपके खून से ही बड़ा होता है और फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ब्लड आपके ही, आपसे ही बच्चे को प्लेसेंटा के थ्रू जाता है, जिससे कि वीकनेस आ जाती है। धीरे धीरे शरीर उसी तरीके का बन जाता है। प्रेगनेंसी जब कंसीव हो जाती है, बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो उसी के अकॉर्डिंग शरीर ढल जाता है। बट फिर भी आपके फेस पे एक्ने हैं, पिंपल हैं, छाइयाँ हैं, तो कहीं ना कहीं बोला जाता है उन महिलाओं को baby boy होता है। ये लक्षण मेरे केस में दोनों ही प्रेगनेंसी में बिल्कुल सटीक थे कि मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा छाइयाँ हो गई थी, पिंपल्स हो गए थे, स्किन की ग्लोइंग चली गई थी, स्किन ना मेरी डल हो गई थी और ब्लैक भी हो गई थी। और मुझे ना आस जो आस पड़ोस के लोग होते हैं, आंटी थी एक, उन्होंने मुझे देखते ही बोल दिया था तेरे इस बार भी देखियो बेटा होगा। मैंने कहा आंटी चलो देखते हैं क्या होता है, जो होगा देखी जाएगी। तो नौ महीने के बाद मुझे ये लक्षण सच में सटीक लगा, क्योंकि बहुत सारी आंटियों ने मुझे बोला था फेस देख के कि तेरे बेटा होगा, और उनकी बात सच निकली कि मेरे बेटा हुआ। तो ये सिम्टम मैं अपने केस में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सटीक मानती हूँ। एट्टी परसेंट महिलाओं के जिनके फेस पे छाइयाँ हो जाती है, एक्ने हो जाते हैं, उन्हें देखा गया है कि उनको baby boy हुआ है। बट कई महिलाओं के केस में देखा भी गया है कि फेस पे ग्लो था, शाइन आ गई थी, बट उनको भी बेटा हुआ है। तो सबकी बॉडी अलग है। नेक्स्ट सिम्टम की बात करते हैं कि जब आपको बेबी की हलचल पता लगती है, बहुत ही अलग सी वो फीलिंग होती है। कब पता लगती है? ऐसा बोला जाता है जिन महिलाओं को सेकंड ट्राइमेस्टर में पता लगती है बच्चे की हलचल, उनको baby boy होता है। कहा जाता है कि लड़कियाँ लड़कों के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा एक्टिव होती हैं, इस करके उनकी मूवमेंट का जल्दी पता लगता है। कई महिलाओं को देखा होगा थर्ड महीने से ही, चौथे महीने से ही मूवमेंट का पता लगना शुरू हो जाता है। बट कई महिलाओं को थोड़ा लेट लगता है, जैसे पाँचवें महीने, छठे महीने। मुझे भी पाँचवा महीना ख़त्म होते होते तब मुझे थोड़ी सी हल्की हल्की मूवमेंट आना शुरू हो गई थी और मुझे पता लगता था कि अब ये बच्चा ही मूव कर रहा है। तो जब मैंने घर में बताया तो मुझे यही बोला गया कि छठे महीने आ रही है मूवमेंट ना, देखिए तेरे बेटा होगा। तो मैंने कहा देखते हैं। फर्स्ट एक्चुअल में होता क्या, फर्स्ट टाइम जब प्रेग्नेंट होते हैं ना तो हमें कई बार पता भी नहीं लगता कि बच्चा मूव कर रहा है या कौन सी ये बबल्स हैं, क्या मूव कर रहा है या कोई पेट में गैस तो नहीं बन गई, हम यही पजल हो जाते हैं, हम फील नहीं कर पाते हैं, एक्चुअल में पता नहीं होता। लेकिन जब आपकी दूसरी प्रेगनेंसी होती है ना, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाता है आपको और आपको जल्दी अनुमान लग जाता है कि ये बच्चे की ही किक है। तो मुझे दोनों ही प्रेगनेंसी में पाँचवें महीने में जाके ही मूवमेंट का पता लगा। छोटे बेटे के टाइम पे पाँचवा महीना ख़त्म होने वाला था, फिर मुझे मूवमेंट का पता लगा। तो ये लक्षण भी मुझे कहीं ना कहीं सटीक लगा कि मुझे पाँचवें महीने में यानी कि सेकंड ट्राइमेस्टर में पता लगा बच्चे की हलचल। तो आप अनुमान लगा सकते हो अगर आपको सेकंड ट्राइमेस्टर में पता लगा है तो मे बी आपके baby boy हो। नेक्स्ट सिम्टम की बात करते हैं। देखिए प्रेगनेंसी ना बहुत ही एक अलग सी फीलिंग होती है बच्चे के साथ जब मूवमेंट आती है और उसको फील करना, उस पल को ना वो कैद कर लेती है, किसी से बयां नहीं कर सकती क्योंकि अलग सी ही वो मूवमेंट होती है। ऐसा बोला जाता है जब प्रेगनेंसी में सेकंड ट्राइमेस्टर में आपके पैरों में झनझनाहट होती है, क्योंकि धीरे धीरे वेट गेन हो जाता है, तीन महीने का बच्चा बड़ा हो जाता है और धीरे धीरे आपका पेट निकलता है, हाथ पैर ठंडे रहना और पैरों में झंझनाहट रहना, पैरों की नस चढ़ जाना, पैरों में हल्का हल्का पेन रहना, ये भी एक संकेत देता है baby boy के, ऐसा बड़े बुजुर्ग का कहना है। बाकी देखिए जब जैसे आपका वेट गेन होता है ना बॉडी में, उसी तरीके से आपके पैरों में दर्द या कमर में दर्द बढ़ जाता है। क्योंकि क्या होता है कई बार हम किचन में ज़्यादा देर खड़े होकर काम कर लेते हैं, कपड़े धो लेते हैं ज़्यादा, तो उससे ना बॉडी में हल्का हल्का पेन होना शुरू हो जाता है। क्योंकि देखिए आपके ब्लड से ही बच्चे को ब्लड जा रहा है तो ब्लड भी थोड़ा सा कम हो जाता है बॉडी में, जिस करके काम ज़्यादा अगर आप कर लेते हो बर्डन वाला काम, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा हेडेक हो जाती है और बॉडी पेन रहता है। बट ऐसा बोला जाता है कि अगर पैरों में झनझनाहट है, पैरों में नस चढ़ रही है, तो उन महिलाओं को baby boy हुआ है। तो ये सिम्टम भी मेरे केस में कहीं ना कहीं सटीक था। छोटे बेटे के टाइम पे और बड़े बेटे के टाइम पे मेरे पैर की नस बहुत चढ़ती थी, रात में मैं कई बार चीखें मार के उठती थी, इतना पेन होता था ना। हस्बैंड मेरे फिर तेल लगा के मालिश करते थे, फिर मुझे बहुत आराम आता था, वरना मेरी जान निकलने वाली होती थी। नस चढ़ना एक बहुत ही गंदा दर्द है सच में। बट घर के बुज़ुर्ग का ऐसा कहना है कि अगर पैरों की नस चढ़ती है, पैरों में झनझनाहट रहती है, तो उन महिलाओं को baby boy होता है। तो ये सिम्टम तो मेरे केस में बिल्कुल सटीक लगा, मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए। नेक्स्ट सिम्टम की बात करते हैं, जैसे ही दूसरा ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है, बच्चा अच्छे से बड़ा हो जाता है और ऐसा बोला जाता है जिन महिलाओं को सेकंड ट्राइमेस्टर में बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है, बाल अच्छे से बढ़ रहे हैं, डैंड्रफ नहीं है, बाल झड़ नहीं रहे और बालों में शाइन आ गई है, तो उनको baby boy होता है। ये सच में वाकई फैक्टेड सिम्टम है। मेरे दोनों ही केस में ये सटीक था कि मुझे baby boy हुआ। मेरे बाल बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होते थे प्रेगनेंसी से पहले, लेकिन जैसे ही कंसीव हुआ ना, अपने आप बाल झड़ना हट गए, बाल भारी हो गए थे और इतने लंबे हो गए थे ना, साथ ही साथ मेरे हाथ पैर के भी बाल, मतलब जो अनवांटेड हेयर होते हैं हाथों के, वो भी मेरे बढ़ गए थे। तो घर वालों ने मुझे बोला देखो तेरे इस बार भी बेटा होगा। मैंने कहा चलो देखते हैं क्या होता है।
जो होगा बस अच्छे से हो जाए, हेल्दी हो जाए। माँ बाप का यही होना चाहिए सपना कि बच्चा हेल्दी हो, उसकी हेल्थ में कोई प्रॉब्लम ना हो, चाहे वो लड़का हो या एक लड़की हो, सबका यही मानना होना चाहिए। देखिए लड़की हर एक वो काम कर सकती है जो कि लड़का कर सकता है, है ना। आज की डेट में लड़की किसी चीज़ से पीछे नहीं है, तो चाहे लड़का हो या लड़की हो, दोनों को एक समान अधिकार दे और एक समान ही प्यार दे। तो आई होप आज की वीड-, मेरी video आपको अच्छी लगी होगी। चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ video को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक ना बहुत ज़्यादा मुझे मोटिवेशन देता है। तो चलिए फिर मिलती हूँ किसी नई video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए be take care, be happy, bye bye.